सब लोग ऑनलाइन आ चुके हैं, तो क्लास शुरू किया जाए। तीन चार लोग तो अभी नहीं आए हैं। चलिए तो शुरू करते हैं। क्या बताना था, क्या चल रहा था, क्या बताना था? Modern physics तो चल रहा था, ये मुझे भी पता है। Modern physics में क्या चल रहा था? चलिए फिर Pathfinder के कुछ क्वेश्चन हम लोग डिस्कशन कर लेते हैं ना। आप लोगों ने बनाया है Modern physics का। मैग्नेटिज्म तो पूरा हो चुका था ना, मैग्नेटिज्म पूरा सॉल्व हो चुका था, तो Modern physics का क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं हम लोग, है ना। पूछे क्वेश्चन नंबर आप लोग बोलिए। क्वेश्चन थोड़ा मेहनत कीजिए क्योंकि एग्जाम नज़दीक है। जितना भी समय मिला है इसमें जितना भी आपके अंदर पोटेंशियल एनर्जी बचा हुआ है सबको काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट करके मेहनत कीजिए। लगना चाहिए कि कुछ हलचल हो रहा है, रिजल्ट ऐसा आना चाहिए। रिजल्ट यदि वैसा नहीं आया कि खुद को मज़ा ना आए तो फिर मज़ा नहीं है। खुद को मज़ा आए ऐसा रिजल्ट आना चाहिए, और ऐसा रिजल्ट आने के लिए इतना मेहनत करना पड़ेगा कि लगे कि खुद को परेशानी हो रही है। खुद को एक रेसिस्टेंस में डालो, तब जाके आप स्ट्रांग बनोगे। जब तक आप टफ से टफ क्वेश्चन को टारगेट करके उसको सॉल्व नहीं करोगे तब तक आपको JEE-ADVANCE के सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करने में परेशानी होगी, है ना। और फर्स्ट प्रायोरिटी सबसे, सबसे पहले सोचो कि आपको 100% क्वेश्चन बनाना है, कुछ ऐसा टारगेट करके चलो। यदि आपसे नहीं हो पा रहा है हर एक टेस्ट, आप जितने भी बहुत सारे टेस्ट आप दे रहे हो, दे चुके हो, तो उन सब टेस्ट में यदि आपका 100% क्वेश्चन का टारगेट फुलफिल नहीं हो रहा है तो फिर आप आ जाओ 90% पे, फिर आ जाओ 80% पे, फिर आ जाओ 70% पे। 70% से डाउन नहीं जाना है, कम से कम 70% क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करना चाहिए यदि आप अच्छे रैंक से क्वालिफाई करना चाहते हो तो। यदि आप 100% क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पा रहे हो तो बहुत अच्छी बात है। यदि आप 100% क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं कर पा रहे हो तो कम से कम 80%, 90%, 70% पे क्वेश्चन आप, क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना चाहिए। ओके, इसके लिए सबसे पहले, सबसे फर्स्ट इंपॉर्टेंट ज़रूरी क्या है कि आपका 100% सिलेबस कंप्लीट होना चाहिए। यदि आपका 100% सिलेबस कंप्लीट है और कुछ ऐसी किताब आप बनाए हुए हैं, जैसे IRODOV हो गया, Pathfinder की किताबें हो गई, ठीक है, यदि आप सारा का सारा एक एक क्वेश्चन बनाए हुए हैं, आप ये, ये मत समझिए कि चेक योर अंडरस्टैंडिंग आपके लिए नहीं है, ठीक है, वो सारे क्वेश्चंस आप बनाइए, ओके। तो जो लोग बनाए हुए हैं, बना रहे हैं, जिन, जिन्होंने पूरा किया है, मेरे से क्वेश्चन पूछा है, बहुत अच्छी बात है। और जो लोग आ, नहीं बना रहे हैं या कम बनाए हैं, वो भी पूरा बना लीजिए, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपके लिए, ओके। तो चलिए फिर शुरू करते हैं, ज़्यादा समय बर्बाद करने से कोई फ़ायदा है नहीं। तो क्वेश्चन नंबर, सबसे पहले मैं क्वेश्चन नंबर वन ले लेता हूँ, Modern physics के Pathfinder का। वन, कौन-कौन सा क्वेश्चन आप लोगों को पूछना है, कौन-कौन सा क्वेश्चन आप लोगों को पूछना है, पहले आप बताओ कौन-कौन सा क्वेश्चन पूछना है। थ्री, फाइव, फोर भी है, सेवन, नाइन, इलेवन, ये क्वेश्चन है ना, इतना ही क्वेश्चन है ना आप लोगों का, ठीक। फिफ्टीन क्वेश्चन में इतना ही क्वेश्चन है। चलिए फिर सॉल्व करते हैं, क्वेश्चन नंबर वन पे चलते हैं, ओके। क्वेश्चन नंबर वन से ही बना देते हैं पूरा, लगभग तो आप लोगों ने पूछ ही दिया है। इस वीडियो को होगा तो मैं यूट्यूब पे अपलोड कर दूंगा। मुझे भी ये Modern physics के कुछ क्वेश्चंस अपलोड करने थे और मैंने देखा है कि Pathfinder के बुक में जो क्वेश्चन है MCQ में खास करके, वो JEE-ADVANCE के एकदम पैरेलल लेवल के हैं, तो सही है, मैं इसे ही यूट्यूब पे अपलोड कर देता हूँ। स्टूडेंट सब वन बाय वन करके बनाएंगे तो उनका और भी कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो जाएगा। इसमें जनरली जो क्वेश्चन है वो एटॉमिक फिजिक्स और फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट से रिलेटेड है, है ना। तो चलिए फिर शुरुआत करते हैं, क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर वन देखिए भाई, इसमें क्या कह रहा है, if photo electrons emitted by a metal on irradiating it by a light of wavelength lambda cannot move away further than a distance d in presence of retarding electric field E, the threshold wavelength of the metal. इस मेटल का थ्रेशोल्ड वेवलेंथ पूछा जा रहा है, तो थ्रेशोल्ड वेवलेंथ कैलकुलेट करने के लिए क्या कैलकुलेट किया जाता है, वर्क फंक्शन। वर्क फंक्शन को S C by lambda T H से इक्वेट कर दीजिएगा और बन जाएगा, है ना। तो क्या हो जाएगा इसमें, ई इलेक्ट्रिक फील्ड है तो ई इंटू डी यदि कर दीजिएगा तो ये इलेक्ट्रिक पोटेंशियल हो गया एक तरीके से, एक तरीके से स्टॉपिंग पोटेंशियल हो गया ई इंटू डी। और इसमें यदि चार्ज से आप मल्टीप्लाई कर दोगे that is the potential energy which resist the electron to move further away. Okay, so you can say that this potential energy, this potential energy of electron inside the electric field present in the surrounding will be equals to kinetic energy of moving electron. मतलब ये पोटेंशियल एनर्जी काइनेटिक एनर्जी के इक्वल होगा तभी इलेक्ट्रॉन इससे ज़्यादा दूर नहीं जा पाएगा, इतना समझ रहे हैं आप, ठीक है। और काइनेटिक एनर्जी का आइंस्टाइन का जो इक्वेशन था S C by lambda minus phi work function that is equals to क्या होता है भाई, चार्ज इनटू स्टॉपिंग पोटेंशियल, मतलब ई डी ई, ये हो जाएगा। तो यहाँ से फाई का वैल्यू निकल गया S C by lambda minus E E D that is equal to phi. Phi को हम लोगों ने लिख दिया लैम्डा टी एच, कोई दिक्कत नहीं है। ई इलेक्ट्रिक फील्ड है ना, ई इलेक्ट्रिक फील्ड है इंटू डिस्टेंस कर दिया हमने, पोटेंशियल निकल गया। और ये जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल यही इलेक्ट्रॉन को ज़्यादा दूर जाने से रोकेगा, इंटू चार्ज कर दिया, ये पोटेंशियल एनर्जी हो गया, that potential energy will be equals to kinetic energy. अब ये इक्वेट कर दीजिए और आप कैलकुलेट कर लीजिए लैम्डा टी एच का वैल्यू, तो S C by lambda minus E E D by H C that is equal to one by lambda T H हो जाएगा। तो लैम्डा टी एच का वैल्यू यहाँ से आपको मिल गया, यहाँ भी एच सी हो जाएगा। लैम्डा टी एच का वैल्यू कितने के बराबर मिल गया, one by lambda minus E E D by H C to the power minus one, and this is the final answer. Okay, तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर वन बन चुका है। क्वेश्चन नंबर वन का ऑप्शन है डी। तो क्वेश्चन नंबर टू में चलते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर टू को सॉल्व करना है हम लोगों को। तो आ गया यार साफ करने वाला। क्वेश्चन नंबर टू को कैसे बनाया जाएगा। How much power a light beam of wavelength lambda two must have to produce the same saturation current on irradiating a metal plate as produced by a light beam of wavelength lambda 1 and power W1. Quantum yield of photoelectric effect for this wavelength are eta 1 and eta 2 respectively. देखिए क्या होता है कि कितना नंबर ऑफ फोटॉन्स इंसिडेंट हो रहा है मेटल पे और कितना नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स उस फोटॉन्स के कारण निकल रहा है, ये डिसाइड करता है क्वांटम यील्ड। ओके, तो क्वांटम यील्ड, क्वांटम यील्ड का मतलब होता है, क्वांटम यील्ड का वैल्यू होता है number of electron emitted, number of electron emitted by number of photon incident. Okay, मान लेते हैं कि n number of photon per second incident हो रहा है, स्मॉल एन, तो n into eta that is equal to number of electron emitted. और ये एन जो है ना, ये number of electron, number of photon incident per second है। क्या है ये? Number of photon incident per second. तो यहाँ पे ये जो निकलेगा number of electron emitted per second निकल जाएगा। ओके, तो जो नंबर ऑफ फोटोन, तो करेंट का वैल्यू क्या हो जाएगा? करेंट का वैल्यू हो जाएगा यही वैल्यू, इसको यदि कैपिटल एन से आप लिख देते हो, ये यदि इस वैल्यू को यदि कैपिटल एन से आप लिख देते हो तो N into E, this is called current, this is the number of electron emitted per second from the metal plate, that particular metal plate. तो ये करंट का वैल्यू हो गया, करंट इक्वल टू हो गया कैपिटल एन ई। ओके, तो आई का वैल्यू कितने के बराबर आ गया? एन फर्स्ट केस में कितना आ जाएगा? N one eta one into E. This is the value of current, saturation current कर सकते हो आप इसको, या फोटो करंट कर सकते हो, मैक्सिमम फोटो करंट है ये। अच्छा, एन वन का वैल्यू कितने के बराबर होगा? पावर इक्वल टू होता है N H C by lambda, ये, ये तो आपको पता ही है, N H C by lambda power equals to होता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा देख लीजिए, ये कितने के बराबर आ जाएगा। इसको यदि पावर को डब्लू से लिख रहे हैं ना क्वेश्चन में, तो इसको डब्लू ही लिख देते हैं, पावर को डब्लू से ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो यहाँ पे हो जाएगा क्या, W one lambda one by H C, W one lambda one by H C that is equal to N one into eta one into E, that is called, uh, saturation current in first case. And if you're talking about saturation current in second case, then that will be equals to N2 eta 2 into E, and definitely that value will be equals to W2 lambda 2 N2 E by HC. If you equate both equation, then you get the value of W2, जो कि क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। It means W2 will be equals to W1 lambda 1 N1. अब HC और E तो कैंसिल आउट ही हो जाएगा ना, that is equals to W2 lambda 2 N2, and so you can say that W2 will be equals to W1 lambda 1 N1 by, uh, lambda 2 eta 2, ये eta 1 eta 2 है ना।
ईटा वन और ईटा टू हो गया, सही है ना। ये ईटा टू है, ये ईटा वन है, क्योंकि एन वन का आपने वैल्यू लिखा है यहाँ पे, हो गया सारा वैल्यू। तो अब देख लीजिए इसमें कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है, W one lambda one N one by N two lambda two. तो इसका कौन सा ऑप्शन, इसका भी डी ऑप्शन सही है ना, तो वन और टू का डी ऑप्शन सही है। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री को देख लेते हैं हम लोग। थर्ड प्रॉब्लम, Pathfinder का third problem, third question number three solve कर लेते हैं। देखिए इस क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है, an isolated zinc bead of radius small r charged to a negative potential V naught, assuming potential at the infinity distance point to be zero, placed in a free space is being continuously irradiated by ultraviolet light of wavelength lambda. Photoelectric threshold wavelength for zinc is lambda naught. Speed of light is c, denoting Planck constant by h, permittivity of free space by epsilon naught. ये सब लिख के सिर्फ बड़ा किया क्वेश्चन को। इलेक्ट्रॉन ई मास एम उसका है। Select correct statement from the following. Maximum speed of electron, photo electron immediately after emission is. देखिए इमीडिएटली जो इलेक्ट्रॉन निकलेगा तो इलेक्ट्रॉन का जो स्पीड होगा वो सिर्फ इंसिडेंट लाइट के वेवलेंथ पे डिपेंड करेगा। मतलब इंसिडेंट लाइट का वेवलेंथ यदि लैम्डा है तो S C by lambda energy photon incident हो रहा है, वर्क फंक्शन इतना एनर्जी वो रिसीव किया, and that will be equals to total maximum kinetic energy just after emission. ठीक है, तो ये काइनेटिक एनर्जी ये होगा, तो वी का वैल्यू यहाँ से निकल जाएगा ना, क्या होगा two H C by M one by lambda minus one by lambda naught का root, this is V maximum हो जाएगा। तो इसका ऑप्शन वन, ऑप्शन ए सही है, है ना। और बी में क्या कर रहा है, maximum speed of a photo electron at a great distance from the bead is, great distance from the bead, इस टर्म का क्या मतलब है? देखिए इन्फिनिटी पे पोटेंशियल क्या है, जीरो, और सरफेस पे potential negative potential minus V naught दे रहा है, minus V naught negative potential दे रखे हैं। ठीक है, तो वो कौन सा पॉइंट है जहाँ पे इसका पोटेंशियल हाफ हो जाएगा? ग्रेट डिस्टेंस मतलब इस स्फीयर, इस बीड से, इस बीड का रेडियस यदि आर है तो टू आर डिस्टेंस पर जो पोटेंशियल है, तो टू आर डिस्टेंस पे इसका क्या पोटेंशियल है, वहाँ तक ये एक्सेलरेट करके वहाँ पे उसका स्पीड कितना होगा। जब इलेक्ट्रॉन निकला होगा उस समय उसका काइनेटिक एनर्जी ये होगा, लेकिन जैसे ही वो टू आर डिस्टेंस पर जाएगा उस समय उसका काइनेटिक एनर्जी क्या होगा ये पूछा जा रहा है। तो टू आर डिस्टेंस पे जाने पे उसका जो पोटेंशियल घटेगा वो उसका वैल्यू कितने के बराबर होगा, E into V naught, that is the potential energy of that electron just outside to the surface. और जैसे ही वो टू आर डिस्टेंस तक गया उसका पोटेंशियल कितना हो गया, E V naught by two. इसका मतलब ये पोटेंशियल एनर्जी जो निकल रहा है ग्रेटेस्ट, ग्रेटर डिस्टेंस पे, ग्रेटेस्ट डिस्टेंस पे, that potential energy converted into kinetic energy. तो ये कितने के बराबर हो जाएगा, E V naught by two के बराबर। ठीक है, मतलब अब S C by lambda minus S C by lambda naught जो एनर्जी बचा है, साथ साथ उसके पास ये भी काइनेटिक एनर्जी आ जाएगा। इसका मतलब है जो अब S C by lambda minus S C by lambda naught plus E V naught by two, this is the kinetic energy of that particular electron at greatest distance. ठीक है, एट ग्रेट डिस्टेंस। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, हाफ एम वी स्क्वायर। ये वी का वैल्यू निकाल लीजिए आप, तो इस वी का वैल्यू कितने के बराबर आएगा, root under S C by lambda two S C by lambda M minus S C by lambda naught M two और प्लस आ जाएगा E V naught by M, यही आ जाएगा। तो इस तरीके से ऑप्शन बी भी सही है इसका, है ना। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं, सी ऑप्शन पे चलते हैं। Potential of the bead after prolonged irradiation is. Prolong मतलब बहुत देर के बाद, बहुत देर के बाद क्या होगा, जितना भी इसका निगेटिव पोटेंशियल था, निगेटिव पोटेंशियल इसका कितना था, माइनस we not, ये सब सब इलेक्ट्रॉन के निकलने के कारण न्यूट्रलाइज हो जाएगा। अब इसका पोटेंशियल जीरो हो गया। अब अभी भी इलेक्ट्रॉन निकलता रहेगा, इलेक्ट्रॉन निकलता रहेगा, निकलता रहेगा, और अब जो इसका पोटेंशियल होगा ये पॉजिटिव पोटेंशियल हो जाएगा, हो जाएगा ना। इसका पोटेंशियल क्या हो जाएगा, पॉजिटिव पोटेंशियल हो जाएगा। तो इसका अब इसका पोटेंशियल कितना हो गया, S C by lambda minus S C by lambda naught, that is equal to E V naught, this is the potential. इसमें निगेटिव दे रखे हैं ना, ये पॉजिटिव पोटेंशियल होगा, है ना। इस बीड का जो पोटेंशियल होगा ये पॉजिटिव पोटेंशियल होगा ना, इलेक्ट्रॉन निकला है तो ये बीड पॉजिटिव चार्ज हो जाएगा, इस कारण से सी ऑप्शन इसका नहीं होगा। चलते हैं डी ऑप्शन पे, डी ऑप्शन देख लेते हैं क्या होगा। Total number of photo electron emitted from the bead is, total number of photo electron कितना होगा ये देख लीजिएगा, देख लेते हैं ये कितना हो जाता है।
तो सबसे पहले जो इलेक्ट्रॉन निकलेगा वो इस बीड को न्यूट्रलाइज करने के लिए निकलेगा। इस बीड का पोटेंशियल कितना था? निगेटिव पोटेंशियल था we not. तो सबसे पहले जीरो पोटेंशियल होने तक कितना इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा, देखिएगा जीरो पोटेंशियल होने तक इसका पोटेंशियल कितना है we not, तो one by four pi epsilon naught E by E by R, ये एक इलेक्ट्रॉन के कारण हो गया, एन ई बाई आर, ये एन इलेक्ट्रॉन के कारण हो गया, ठीक है। इसको एन वन दे देते हैं। एन वन इलेक्ट्रॉन निकला है इस बीड को न्यूट्रलाइज करने में। इनिशियली इस बीड पे क्या था? निगेटिव पोटेंशियल था we not, ठीक है। तो इसका, इसको न्यूट्रलाइज करने में कितना इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा, एन वन का वैल्यू हो जाएगा four pi epsilon naught V naught R by E, four pi epsilon naught V naught R by E. ये आ गया किसके कारण? न्यूट्रलाइज होने के कारण। अब इलेक्ट्रॉन निकलेगा, अब ये न्यूट्रल हो चुका है ये स्फीयर, अब इलेक्ट्रॉन निकलेगा, अब ये पॉजिटिव पोटेंशियल हो जाएगा। पॉजिटिव पोटेंशियल कितना हो जाएगा स्टॉपिंग पोटेंशियल तक, ई वी एस, ये stopping potential that is equal to S C by lambda minus S C by lambda naught, ये हो जाएगा। और वी एस का वैल्यू कितने के बराबर आ गया, S C by E one by lambda minus one by lambda naught, कुछ ऐसा आ जाएगा। अब इसको कर देते हैं, इसी जैसे ही इसको इक्वेट किया वैसे ही इसको भी इक्वेट कर देते हैं, तो ये कितने के बराबर हो जाएगा, one by four pi epsilon naught N two E by R. N two electron निकला है, इसको फिर से पॉजिटिव पोटेंशियल करने में इतना ही पोटेंशियल पॉजिटिव आएगा, जो कि सी ऑप्शन में हम लोगों ने कैलकुलेट किया था, सी ऑप्शन के कैलकुलेशन में जो कि गलत आ गया था, इसमें निगेटिव पोटेंशियल है और एक्चुअल जो पोटेंशियल होगा इसका पॉजिटिव पोटेंशियल होगा। इसका आंसर हमने कहा था कि सी पोटे सी जो ऑप्शन है इसका गलत है, रॉन्ग है, ठीक है। तो यहाँ से एन टू का वैल्यू आप कैलकुलेट कर लीजिए, तो एन टू का वैल्यू कितने के बराबर आ जाएगा, ई से तो हम लोगों ने डिवाइड कर दिया था ना, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए तो एन टू का वैल्यू कितने के बराबर आ जाएगा, four pi epsilon naught R S C, four pi epsilon naught R H C by यहाँ पे क्या आ जाएगा, ई स्क्वायर, ई स्क्वायर और one by lambda minus one by lambda naught, कुछ ऐसा हो जाएगा, है ना। तो ये number of electron first case में निकला, सेकेंड केस में ये निकल गया, तो टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो निकला है एन का वैल्यू हो जाएगा N one plus N two and that will be equals to, ये कितने के बराबर हो जाएगा, four pi epsilon naught R by E को यदि आप कॉमन कर लीजिए तो ये आ जाएगा four pi epsilon naught R by E को आपने कॉमन कर लिया, ये आ जाएगा V naught plus four pi epsilon naught R by E को आपने कॉमन कर लिया, S C by E one by lambda minus one by lambda naught, this is the value. Equate करके देख लेते हैं, S C by lambda one by lambda minus one four pi, सही है। तो इसका ए बी और डी ऑप्शन सही है, सी ऑप्शन गलत है, है ना। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर थर्ड बन चुका है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे, है ना। फोर को सॉल्व कर लेते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर में क्या कहा जा रहा है, what is the principal quantum number of the highest energy level for which the lines in the Balmer series of emission spectra of atomic hydrogen will just be resolved by a spectrometer of resolving power lambda by d lambda. ये तो होता ही है। स्पेक्ट्रोमीटर का स्पेक-, याद रखिएगा, ये पॉइंट नोट कर लीजिए आप लोग कि स्पेक्ट्रोमीटर का जो रिजॉल्विंग पावर होता है वो लैम्डा बाई डी लैम्डा होता है, है ना। और ये दिया हुआ है eight into ten to the power three, ये दिया हुआ है, है ना। अब कहा जा रहा है what is the principal quantum number of the highest energy level for which the lines in Balmer series of emission, Balmer series का एमिशन है, ठीक है। तो बाल्मर सीरीज का एमिशन में हम लोग जानते हैं कि one by lambda equals to होता है Rydberg constant into one by two का square minus one by N का स्क्वायर। एन ऑर्बिट के इलेक्ट्रॉन जब सेकेंड ऑर्बिट में जंप करते हैं तो बाल्मर, बाल्मर सीरीज का एमिशन होता है। ओके, समझ रहे हैं ना ये चीज़, कुछ ऐसा होता है। ये लैम्डा का वैल्यू है। यदि आप यहाँ पे लैम्डा के रिस्पेक्ट में ही डिफ्रेंशिएट कर दें इसको, इस पूरे इक्वेशन को, ठीक है, इसको थोड़ा और सॉल्व कर लें आप, तो one by lambda equal to हो गया R by four minus R by N square, कुछ ऐसा हो जाएगा, है ना। अब इसको सॉल्व करने लैम्डा के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर देते हैं, तो lambda to the power minus one है, तो minus one by lambda square कुछ ऐसा आ जाएगा। ओके, और आर बाई फोर का डिफ्रेंशिएशन जीरो हो जाएगा, और इसका differentiation R to the power minus two है ना, तो ये आ जाएगा two R by N cube, ठीक है, ये आ जाएगा। और यहाँ पे आ जाएगा D N by D lambda, कुछ ऐसा आ जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो कुछ ऐसा आएगा। अब यहाँ पर देखिए, इसको यहाँ से मल्टीप्लाई कर दीजिए, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, तो ये आ जाएगा minus D lambda by lambda square and that is equals to Two R by N cube into D N, ठीक है। डी लैम्डा का जो वैल्यू है, डी लैम्डा, ये निगेटिव होगा। डी लैम्डा का वैल्यू निगेटिव कैसे होगा? जैसे मान लीजिए कि इलेक्ट्रॉन जंप करता है, ठीक है, फोर से थ्री में जंप किया और थ्री से टू में जो जंप किया, तो निश्चित तौर पे जो थ्री से टू में जंप करेगा इसका वेवलेंथ का वैल्यू ज़्यादा होगा एज कंपेयर टू फोर से थ्री में करेगा उससे, क्योंकि थ्री से टू के बीच में एनर्जी डिफरेंस ज़्यादा है, है ना। इस कारण से डी लैम्डा का वैल्यू निगेटिव होगा। तो ये, ये जो टर्म है ना, ये पॉजिटिव टर्म होगा। ओके, तो लैम्डा बाई डी लैम्डा का वैल्यू कितने के बराबर दे रखे हैं? Eight into ten to the power three, eight into ten to the power three दे रखे हैं। तो यहाँ पे लैम्डा बाई डी लैम्डा के जगह पे पुट कर सकते हैं। ये डी एन है, डी एन मतलब नंबर ऑफ ऑर्बिट में चेंज, ठीक है। सबसे कम मिनिमम नंबर ऑफ ऑर्बिट में जो चेंज है वो वन के बराबर होगा, होगा ना, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन एक ऑर्बिट से दूसरे ऑर्बिट में क्या होगा। मान लेते हैं कि इलेक्ट्रॉन जो है वो एनथ ऑर्बिट में होगा, ठीक है, और यहां से जंप करके वो एन माइनस वन में गया होगा। उस समय जो वेवलेंथ कैलकुलेट हुआ होगा इसका वैल्यू ये डी लैम्डा के टर्म में दे रहे हैं। ओके, और ये जो लैम्डा जो वैल्यू है वो किसके लिए है? जो, जो भी नंबर ऑफ ऑर्बिट होगा, ट्वेंटी हो, थर्टी हो, फोर्टी हो, फिफ्टी हो, उससे जंप करके वो किसमें आया है? टू में आया है। ये वेवलेंथ उसके लिए है, समझ रहे हैं, ठीक है। तो n से n minus one में तो dn का वैल्यू कितने के बराबर हो गया? dn का वैल्यू कितने के बराबर हो गया? वन के बराबर, ठीक है, ओके। और d lambda by lambda, d lambda by lambda का वैल्यू दे रखे हैं eight into ten to the power three, तो ये लिख देते हैं हम लोग one by eight into ten to the power three into one by lambda and that is equal to, ये कितने के बराबर आ गया? Two R by N cube, D N का वैल्यू वन हो गया, ठीक है, ओके। तो अब यहां पर देखिए eight into ten to the power three है, वन बाई लैम्डा है, वन बाई लैम्डा के जगह पे आप ये लिख सकते हो, लिख सकते हो ना। तो यहाँ पे हो गया one by eight into ten to the power three, one by lambda के जगह पे हम लोगों ने लिख दिया R into one by four minus one by N square and that is equals to, यहाँ पे क्या आ गया? Two R by N cube आ गया ना। ये आर से आर कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। अब ये यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा, ये one by four minus one by N square that is equal to sixteen into ten to the power three by N cube आएगा, ऐसा कुछ आएगा, समझ रहे हैं यहाँ तक। अब एक पॉइंट समझिए, ये जो एन का जो वैल्यू है ये बहुत लार्ज है, जैसा कि आप क्वेश्चन में देख सकते हैं, ऑप्शन में जो दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है? थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी, सिक्सटी। आप यदि इस ऑप्शन का जो सबसे मिनिमम वैल्यू है थर्टी वो भी पुट कीजिएगा तो यहाँ पे वन बाई नाइन हंड्रेड आएगा, जो कि वन बाई फोर के कंपेयर में नेग्लिजिबल है। तो वन बाई फोर से जब इसको सब्ट्रैक्ट करना है तो ये चूंकि नेग्लिजिबल है तो इसको हम लोग नेग्लेक्ट करके चलते हैं। तो ये आ जाएगा one by four and that will be equals to sixteen into ten to the power three by N cube. ठीक है, तो यहाँ से एन क्यू का वैल्यू निकल गया। एन क्यू का वैल्यू कितने के बराबर निकला बताइए, sixty four into ten to the power three, तो एन का वैल्यू निकल गया forty. This is the final answer. अब देख सकते हैं इस क्वेश्चन का कौन सा ऑप्शन सही हो गया, बी ऑप्शन सही है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का बी ऑप्शन सही है। चलते हैं, बढ़ते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर फाइव में चलते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव को सॉल्व कर लेते हैं। देखिए इस क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर फोर में कुछ लोगों को ये कंफ्यूजन भी हो सकता है कि आ, ऐसा हमने कैसे लिख दिया है, डी लैम्डा बाई लैम्डा को eight into ten to the power three कैसे लिख दिया है, तो ये तो क्वेश्चन में दिया हुआ था। फिर वन बाई एन क्यू के टर्म में कैसे आ गया, तो ये हो ऐसा लिखा ही जाता है कि एक एन का वैल्यू, जैसे डी एन का वैल्यू हम लोगों ने वन क्यों लिखा है, तो देखिए जो मिनिमम वेवलेंथ जो फाइंड होगा, जो मिनिमम वेवलेंथ मिलेगा वो एक जंपिंग के कारण मिलेगा, है ना। मतलब एनथ ऑर्बिट में से N, N minus one th orbit में जाएगा, उस समय जो वेवलेंथ मिलेगा, ठीक है, वो एक जंप के कारण मिलेगा, और उसका जो डिफरेंस आएगा, उसके अगले वाले का डिफरेंस जो आएगा उसको आप डी लैम्डा कहेंगे। तो डी लैम्डा का वैल्यू, डी लैम्डा मिनिमम है, मिनिमम वेवलेंथ में जो चेंज है वो कब होगा, सिर्फ एक जंपिंग के कारण होगा। इस कारण से डी एन का वैल्यू हम लोगों ने वन लिया है, डी लैम्डा बाई लैम्डा को हम लोगों ने कितने के बराबर लिया है, one by eight into ten to the power three के बराबर लिया है, क्योंकि लैम्डा बाई डी लैम्डा का value eight into ten to the power three है। ठीक है, तो इस तरीके से हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर फोर को सॉल्व किया है। आप देखिएगा एक बार और सोचिएगा, आपसे भी समझ में आ जाएगा आपको भी बहुत अच्छे से। क्वेश्चन नंबर फाइव में चलते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव, वैसे भी जो डी एन जो टर्म होता है ना, डी एन वो मिनिमम वैल्यू होता है, और जंपिंग के केस में मिनिमम जंपिंग कितना हो सकता है, एक ही ऑर्बिट का जंपिंग हो सकता है। इसका आंसर डी एन का वैल्यू हम लोगों ने वन लिया। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव को सॉल्व कर लेते हैं। A moving neutron collide with a singly ionized stationary helium atom that is in ground state. What should be minimum speed of moving neutron for the collision to be perfectly inelastic? ये हम लोगों हमने आपको बता रखा है, ये हम लोग सीख चुके हैं कि कॉलिजन के दरमियान जो हीट लॉस होता है, हीट लॉस वो मैक्सिमम कितने के बराबर होता है। ये मैक्सिमम हीट लॉस जो होता है इसका वैल्यू होता है half mu into U one minus U two के होल स्क्वायर के बराबर ये होता है। ठीक है, तो एक न्यूट्रॉन है, और जाके टकरा रहा है सिंगली आयोनाइज्ड हीलियम एटम से, जिसका कि मास फोर टाइम्स होता है न्यूट्रॉन के मास का, है ना। तो ये हो गया वन बाई टू, म्यू को लिख दिया हमने m into four m by m plus four m, और इसका स्पीड मान लेते हैं न्यूट्रॉन जो गया है टकराने के लिए वो you speed से गया है, तो ये हो गया you square. और ये मैक्सिमम हीट लॉस है और परफेक्टली इनइलास्टिक कॉलिजन हो रहा है, मतलब कुछ ऐसा हुआ होगा कि इस हीलियम एटम का जो इलेक्ट्रॉन है, आयोनाइज्ड हीलियम एटम का जो इलेक्ट्रॉन है, वो ग्राउंड स्टेट से फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में चला गया होगा। तो इस केस में जो एनर्जी रिलीज होगा वो कितने के बराबर होगा, जो हाइड्रोजन के केस में जो एनर्जी रिलीज होता है उसका फोर टाइम्स के बराबर होगा, है ना। कितने के बराबर हो जाएगा वो, 13.6 इंटू जेड स्क्वायर इंटू क्या हो जाएगा, वन बाई वन का square minus one by two का स्क्वायर, यही डेल्टा ई का वैल्यू होता है, है होता है ना किसी जेड एटम के लिए। तो ये कितने के बराबर हो गया, जेड का वैल्यू कितने के बराबर हो गया बताइए, जेड जो है ये टू के बराबर हो गया, तो ये हो गया thirteen point six into four into ये कितने के बराबर हो गया, थ्री बाई फोर, फोर से फोर कट गया, ये कितना आ गया forty point eight electron volt आ गया। तो डेल्टा ई के जगह पे 40.8 पुट कर दिया जाए, और ये कितने के बराबर आ गया देख लीजिए, फोर एम बाई फाइव, तो यहाँ पे आ गया ये two m by five into u square, हो जाएगा सॉल्व अब, ठीक है। तो इस यू का वैल्यू आपको कैलकुलेट करना है, तो अब कैलकुलेट कर लीजिए forty point eight into one point six into ten to the power minus nineteen into five by two into one point six into ten to the power minus twenty seven mass of proton या न्यूट्रॉन कर सकते हैं, that is equals to u square. मैं अप्रॉक्सीमेट वैल्यू आपको बता देता हूँ, 1.6, 1.6 से कट गया, ठीक है। ये, ये आ गया कितने के बराबर आ जाएगा, 204 होगा ना, और बाई टू आएगा into ten to the power ये कितने के बराबर चला जाएगा, 8। ओके, यहाँ से u का वैल्यू आप कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये approximate u square root under one hundred two into ten to the power four, ये u का वैल्यू आ जाएगा, that is equals to ten into ten to the power two metre, four ही रहेगा ना, ये तो फोर ही रहेगा, फोर मीटर पर सेकेंड। तो nine point eight nine D option इसका सही आ रहा है, है ना। अप्रॉक्सीमेट वैल्यू लेने पे डी ऑप्शन सही आ रहा है, आप यदि एग्जैक्ट वैल्यू लीजिएगा तो ये आएगा, उतना करने की जरूरत है नहीं। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है भाई। क्वेश्चन नंबर फाइव हो गया।
क्वेश्चन नंबर सिक्स को सॉल्व कर लेते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स को सॉल्व कर रहे हैं हम लोग। A dose containing radioactive fluorine is scheduled to be prepared at 6:10 a.m. and 1 milliliter, 1 milli, uh, 1 milliliter of it is to be given to a patient at 8 a.m. आठ बजे देना था उसको सुबह में। Okay, if the patient reaches clinic late and take the dose at 8:55 a.m., how much quantity of the dose should be given to the patient? अब उसको कितना डोज देना पड़ेगा? हाफ लाइफ जो है 110 मिनट है, ठीक है। आसान क्वेश्चन है भाई। देखिए इसमें क्या है कि जब 110 मिनट है और 55 मिनट बीत चुका है तो 1 मिलीलीटर देना था, 8 बजे उसको 1 मिलीलीटर देना था, ठीक है। 55 सेकेंड बीत चुका है, मतलब हाफ लाइफ का हाफ टाइम बीत चुका है, है ना। तो जो अब रिमेनिंग न्यूक्लियाई बचा होगा वो कितने के बराबर बच गया होगा बताइए? वो अब बच गया होगा, मतलब एन जो न्यूक्लियाई था पहले 100 मिलीलीटर में था, 100 एम एल में एन न्यूक्लियाई था, लेकिन चूंकि अब half of the half life बीत चुका है तो अब जो न्यूक्लियाई बचा हुआ होगा वो कितने के बराबर बच गया होगा बताइए? N to the power two to the power N होता है ना, यही नंबर न्यूक्लियाई बचा होगा। ओके, तो ये हो गया n by root two, N का value one by two, half of the half life, तो एन बाई रूट टू बच गया होगा, है ना। और उसको कितना नंबर ऑफ न्यूक्लियाई देना है एन। अब n by root two nuclei बचा है 100 मिलीलीटर में, टी इक्वल टू जीरो पे एन न्यूक्लियाई होगा 100 मिलीलीटर में, T equal to 55 minute later n by root two nuclei होगा 100 मिलीलीटर में, तो एन नंबर ऑफ न्यूक्लियाई देने के लिए उसको कितना देना पड़ेगा, root two into hundred millilitre, है ना। 100 नहीं है, 1 मिलीलीटर है, सॉरी, ये 100 की जगह पे एम एल लिख दीजिए, 1 एम एल है, ठीक है। तो 1 एम एल हो गया, तो ये कितने के बराबर हो गया, 1.41 एम एल देना पड़ेगा, इतना उसको मेडिसिन प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर 6 सॉल्व हो चुका है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 7 में चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर सेवन सिक्स तक देख रखा है, क्वेश्चन नंबर सेवन को देख लेते हैं। A stream of alpha particle in, encounter a stationary unknown nucleus in a cloud chamber. After a collision, the two nuclei are scattered in mutually perpendicular direction. If some kinetic energy is lost in the collision, the unknown nucleus must be. तो जो अननोन न्यूक्लियस होगा परपेंडिकुलर डायरेक्शन में आ, वो मूव किया है और कुछ एनर्जी लॉस हुआ है, काइनेटिक एनर्जी कुछ लॉस हुआ है, ठीक है ना। इसका मतलब है ये जो न्यूक्लियस है that nucleus is heavier than the alpha particle. Okay, ये आप देख लीजिएगा कॉलिजन के कॉन्सेप्ट से आसान क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर एट में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट में in a protonium atom a proton and an antiproton orbit each other. What is the energy of a photon emitted in transition of protonium atom from the first excited state to the ground state? ठीक है, तो first excited state to ground state jump कर रहा है, प्रोटोनियम एटम में जंप हो रहा है, है ना। तो कितना एनर्जी रिलीज होगा ये पूछा जा रहा है। तो देखिए इस केस में आप मास ऑफ न्यूक्लियस नेग्लेक्ट करके नहीं चल सकते हैं। Mass of mass of nucleus को आपको कंसीडर करके चलना होगा, और जब आप मास ऑफ न्यूक्लियस को कंसीडर करके चलते हैं तो फिर वहाँ पे रिड्यूस मास का कॉन्सेप्ट इन्वॉल्व होता है। जैसे यदि आपको याद हो हाइड्रोजन के केस में जो रे, रेडियस का जो वैल्यू होता है वो होता है N square H square epsilon naught by pi M J D square. Pi M J D square होता है। ये एम जो है मास ऑफ इलेक्ट्रॉन है, लेकिन जब आप न्यूक्लियस के मास को कंसीडर करके चलते हैं तो रेडियस का जो वैल्यू हो जाता है वो N square H square epsilon naught by pi mu J D square हो जाता है। म्यू क्या है, M one M two reduce mass है, M one plus M two, है ना। मतलब इसमें एक इलेक्ट्रॉन का मास होगा, एक निगेटिव चार्ज का मास होगा और एक न्यूक्लियस का मास होगा, कुछ ऐसा होगा। तो रेडियस का इक्वेशन, रेडियस का वैल्यू आप इस तरीके से कैलकुलेट करते हो। तो यहां पर कॉन्सेप्ट क्या है? कॉन्सेप्ट ये है कि जब आप इस फॉर्म में कन्वर्ट करना चाहते हो, क्योंकि इस फॉर्म का वैल्यू आपको पता है कि ये होता है 0.53 into N square by Z angstrom होता है ना। इस फॉर्म में यदि कन्वर्ट करना चाहते हो, ठीक है, तो इसको क्या लिख करेंगे, इस इक्वेशन को क्या करेंगे, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन से मल्टीप्लाई, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन से डिवाइड कर देंगे। तो यहाँ पे म्यू के जगह पे एम ई लेकर के आ जाएंगे और ये क्या हो जाएगा, ये फिर हो जाएगा 0.53 into M E by mu, M E by mu N square by Z हो जाएगा ना, ठीक है, एंगस्ट्रॉम।
कुछ ऐसा ही होता है एनर्जी के केस में भी। एनर्जी के केस में भी यही होता है। एनर्जी के केस में जो भी स्टूडेंट क्लासरूम के हैं उनको तो ये सब पता ही होगा, लेकिन मैं चूंकि डिटेल में बता रहा हूँ, इस वीडियो को यूट्यूब पर भी अपलोड करना है, इस कारण से इस चीज़ को थोड़ा हम डिटेल कर देते हैं। समझिए, एनर्जी के केस में फिर से ये क्या हो जाएगा, एनर्जी के केस में हो जाएगा, एनर्जी का जो इक्वेशन होता है कितने के बराबर होता है, यदि आपको याद हो, M E to the power four Z square by eight epsilon naught H square, epsilon naught का square H square N square, है ना, यही हो जाता है माइनस में, ये एनर्जी का इक्वेशन होता है, ठीक है। और इस एनर्जी के इक्वेशन को क्या लिखा जाता है, इसको लिखा जाता है minus thirteen point six Z square by N square electron volt लिखा जाता है ना। इसको हम लोग रिड्यूस मास के फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। तो रिड्यूस, इसमें ये क्या है, एनर्जी क्या है, मास के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। रेडियस का था मास का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल था, लेकिन एनर्जी क्या है, मास के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ठीक है। तो इस केस में एनर्जी के केस में क्या हो जाएगा, जब अब इस फॉर्म में लिखेगा, रिड्यूस मास के फॉर्म में लिखेगा, तो energy directly proportional to reduce mass हो जाएगा। मतलब अब जब आप मास ऑफ इलेक्ट्रॉन से डिवाइड और मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ये एनर्जी का वैल्यू हो जाएगा minus thirteen point six mu by mass of electron. आपने ऊपर मल्टीप्लाई किया है मास ऑफ इलेक्ट्रॉन से, रिड्यूस मास के जगह पे मास ऑफ इलेक्ट्रॉन आपने लिख दिया है, इंटू क्या हो जाएगा Z square by N square, कुछ ऐसा हो जाएगा। प्रोटोनियम एटम है इसलिए जेड का वैल्यू वन ले लेते हैं, और आपको एनर्जी डिफरेंस निकालना है, कितना एनर्जी ऑफ, एनर्जी का फोटोन निकलेगा। तो इस केस में क्या हो जाएगा, minus thirteen point six reduce mass by mass of electron, और यहाँ पे हो जाएगा one by four minus one, तो ये निगेटिव पॉजिटिव हो जाएगा, और आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। म्यू का वैल्यू म्यू का वैल्यू इस एटम, इस प्रोटोनियम एटम के केस में क्या होगा, म्यू का वैल्यू, तो म्यू का वैल्यू यदि आप लिखिए प्रोटोनियम एटम के केस में, तो mass of proton, mass of proton, anti proton का भी तो मास प्रोटॉन के ही मास के बराबर होगा ना, तो ये M P into M P by M P plus M P, that is equal to M P by two, ये हो जाएगा। तो ये यदि यहाँ पे पुट कर दीजिए तो एम पी बाई, तो ये हो जाएगा माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स, ठीक है, into M P by M E और बाई टू आएगा तो नीचे टू लिख देते हैं, ओके, और ये हो जाएगा यहाँ पे three by four, three by four. और M P by M E का वैल्यू आपको पता है कितना है, अठारह सौ छत्तीस के बराबर होता है, होता है ना। तो अब यहाँ से सॉल्व हो जाएगा, कुछ है नहीं, अब कुछ नहीं बचा हुआ है इस क्वेश्चन में, तो ये वैल्यू हो जाएगा, माइनस नहीं है ना यहाँ पे, अब डेल्टा ई का जो वैल्यू है ये हो जाएगा माइन अब thirteen point six by two into one eight three six into three by four, कुछ ऐसा आ जाएगा, ऐसा आ जाएगा कुछ। अब आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या है कि ये 4 से इसको यदि कट कीजिएगा तो ये 459 में कट होगा, ठीक है। और, और इसको कट कीजिए और इसको सॉल्व कीजिएगा, ये 40.8 आ जाएगा, 40.8 बाई टू, तो 40.8 बाई टू ये 20.4 हो जाएगा, 13.6 इंटू थ्री हो जाएगा ना 40.8, तो ये 20.4 इंटू 459, ये अप्रॉक्सीमेट 9370 किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बराबर आएगा, 9.37 kilo electron volt. This is the final answer. Okay, तो इसका कौन सा ऑप्शन सही है भाई? तो इसका बी ऑप्शन सही हो गया है ना। तो इस क्वेश्चन में इसका बी ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 8 का सही है। चलिए क्वेश्चन नंबर 9 पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 9 को सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 9, क्वेश्चन नंबर 9 में चलते हैं। देखिए इस क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है, a proton collide with a stationary deuteron and a helium nucleus is formed. For this reaction to take place, the proton must have minimum kinetic energy 1.4 mega electron volt. If instead of deuteron collide with a stationary proton to take helium nucleus, how much minimum kinetic energy must it possesses? देखिए आसान क्वेश्चन है। जब कोई कॉलिजन होता है तो जो हीट लॉस होता है रिएक्शन करवाने के लिए, दैट लॉस, हीट लॉस, या जिसको आप कह सकते हो loss in kinetic energy delta K E, ये बराबर होता है half mu into relative velocity के स्क्वायर के, U one minus U two के होल स्क्वायर के, ठीक है। तो पहले केस में क्या था, फर्स्ट केस में प्रोटॉन जाके ड्यूट्रॉन से टकरा रहा है। फर्स्ट केस में क्या था, प्रोटॉन जाके ड्यूट्रॉन से टकरा रहा है, ठीक है। तो फर्स्ट केस में जो डेल्टा के ई का जो वैल्यू हो गया, ये हो गया half M P mass of proton, M D mass of deuteron, M P plus M D, या मास ऑफ प्रोटॉन के डबल मास का होता है ड्यूट्रॉन का मास, वो भी आप लेकर के चल सकते हो। तो you to का वैल्यू जीरो था तो you one का स्क्वायर हो गया बस, ठीक है, कुछ ऐसा हो गया। This is the loss of kinetic energy. और इस केस में प्रोटॉन का काइनेटिक एनर्जी कितना था, kinetic energy of proton half M P into U one square, ये था।
सही है। अब जब ड्यूट्रॉन टकराएगा जाके, जब ड्यूट्रॉन टकराएगा जाके तो काइनेटिक एनर्जी में लॉस कितना होना चाहिए? Half M P into M D by M P plus M D into U two का स्क्वायर, क्योंकि अब you one zero हो गया, you to में स्पीड था, ये हो जाएगा। ओके, तो ये काइनेटिक एनर्जी जो लॉस होना चाहिए वो इसके बराबर ही होना चाहिए, क्योंकि वन पॉइंट, जो काइनेटिक एनर्जी फर्स्ट केस में जो लॉस हुआ है और reaction part, reaction carried out हुआ है, that loss in kinetic energy will be equals to in second case, वो भी उतना ही काइनेटिक एनर्जी के लॉस के बराबर होगा। तो इस केस से आप देख सकते हैं यू वन का वैल्यू कितने के बराबर हो गया, यू टू के बराबर। यू वन का वैल्यू कितने के बराबर हो गया इस केस में, यू टू के बराबर। यदि आप ये समझ रहे हैं तो प्रोटॉन का काइनेटिक एनर्जी कितना, कितना के बराबर था, M P into U one square के बराबर। This is the kinetic energy of proton, kinetic energy of proton, और इसका वैल्यू दिया हुआ 1.4 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट दिया हुआ है ना। और सेकेंड केस में काइनेटिक एनर्जी ऑफ ड्यूट्रॉन क्या हो जाएगा, half M D into U two का स्क्वायर, और U one equal to U two है, ठीक है। और एम डी का वैल्यू क्या होता है, two into M P, two into M P इसको हमने लिख दिया और you one, you to को यू वन लिख दिया, तो two into half M P into U one का स्क्वायर, तो ये two into one point four mega electron volt that is equal to two point eight mega electron volt. This is the final answer. तो इस तरीके से ये क्वेश्चन बन जाएगा। यदि जहां पर भी कॉन्सेप्ट में आपको कंफ्यूजन हो रहा है आप पूछिएगा, मैं आपको बता दूंगा। Thank you.